साल 2021 का पहला हफ्ता शादी की खुशखबरियों से भरा हुआ है। 2021 के शुरुआत में ही बॉलीवुड के तीन बड़े सेलिब्रिटीज ने शादी कर ली है। तो चलिए आपको मिलवाते हैं उन सेलिब्रिटीज से। फिल्म कुछ कुछ होता है में छोटे से सरदार का किरदार निभाने वाले एक्टर Parzaan Dastur ने नए साल पर अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की है। परजान ने अपनी long time girlfriend Delna Shroff से शादी कर ली है और उनकी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर आ गई है। परजान ने पारसी रीति रिवाजों से डेलना से शादी की है और परजान ने जो तस्वीरें शेयर की है उसमें दोनों पारसी आउटफिट में नजर आ रहे हैं। शादी में परजान व्हाइट कुर्ता पजामे और पारसी टोपी लगाए हुए नजर आए। वहीं उनकी पत्नी डेलना रेड साड़ी में बेहद खूबसूरत लग रही है। फैंस इस जोड़ी को शादी की खूब सारी बधाई दे रहे हैं। इस लिस्ट में अगला नंबर है Ali Abbas Zafar का। सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी फिल्मों के डायरेक्टर Ali Abbas Zafar ने भी नए साल की शुरुआत अपने जीवन साथी के साथ की है। अली अब्बास ने हाल ही में शादी की एक फोटो शेयर करके फैंस को इस खुशखबरी से रूबरू करवाया है। फोटो शेयर करते हुए Ali Abbas Zafar ने लिखा है, 1400 साल पहले इमाम अली ने फातिमा अल जहरा से कहा था, मेरे सारे दुख और चिंताएं गायब हो जाती है जब मैं तुम्हारा चेहरा देखता हूँ। अलिसिया, मैं तुम्हें देखकर ठीक वैसा ही महसूस करता हूँ, जिंदगी भर के लिए मेरी। आपको बता दें, Ali Abbas Zafar देहरादून में महज 30 लोगों की बारात लेकर पहुंचे थे। ईरानी मूल की फ्रेंच दुल्हन अलिसिया के बारे में अली ने ज्यादा कुछ नहीं बताया है, लेकिन कोविड प्रोटोकॉल के चलते हुए उनकी शादी में महज 30 लोग ही शामिल हो सके। यहाँ तक कि अली के भाई भी शादी में शामिल नहीं हो सके क्योंकि वो ब्रिटेन में फंसे थे। अली के जो करीबी लोग निकाह में शामिल नहीं हो सके, उनके लिए उन्होंने अपनी शादी का लाइव टेलीकास्ट करवाया था। इसी के साथ अली ने अलिसिया का अपने परिवार में स्वागत किया है। 2021 में शादी करने वाले लोगों की लिस्ट में writer Kanika Dhillon और हिमांशु शर्मा का नाम भी शामिल हो गया है। कनिका ने हाल ही में सोशल मीडिया पर एक फोटो शेयर करके यह खुशखबरी शेयर की है। कनिका ने उनकी शादी की कई सारी तस्वीरें शेयर की और लिखा है, साल 2021 की नई शुरुआत हिमांशु शर्मा के साथ। वैसे आपको बता दें, Kanika Dhillon ने कुछ खास लोगों की मौजूदगी में दिसंबर के महीने में ही शादी कर ली थी, लेकिन तस्वीरें कुछ घंटे पहले ही शेयर की है।
उन दोनों ने एक दूसरे को पिछले साल ही डेट करना शुरू किया था और इसी साल जून में अपने रिलेशनशिप का खुलासा किया था। साथ ही आपको बता दें, कनिका की यह दूसरी शादी है। इससे पहले कनिका की शादी फ़िल्म डायरेक्टर प्रकाश कोवेलामुडी से हुई थी, लेकिन बाद में उनका तलाक हो गया था। वहीं हिमांशु शर्मा भी स्वरा भास्कर के साथ रिलेशनशिप में थे और पाँच सालों तक डेट करने के बाद वे और स्वरा अलग हो गए थे। आपको बता दें, हिमांशु शर्मा ने रांझना, तनु वेड्स मनु और ज़ीरो जैसी फ़िल्में लिखी है। वहीं Kanika Dhillon ने केदारनाथ और अतरंगी रे जैसी फ़िल्मों की स्क्रिप्ट लिखी है। 2021 में शादी करने वाले इन तीनों जोड़ों को हमारी ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.